दोस्तों, आज की हम अपनी वीडियो में बात करेंगे dc voltage के बारे में। दोस्तों, वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैंने पहले ही लिख के रख लिया है। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर वीडियो अच्छी ना लगे तो वीडियो को लाइक ना करना। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले बात करते हैं हम dc voltage के बारे में। दोस्तों, dc voltage हमें बैटरी से प्राप्त होता है, इसको हम स्टोर कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके अंदर फ्रीक्वेंसी नहीं होती। और दोस्तों, इसमें प्लस और माइनस होता है। और दोस्तों, इसके मान और गति एक समान ही रहती है। इसका मतलब ये है कि जैसे कि आप dc voltage, जैसे कि आप लगा लो एक मोबाइल के अंदर बैटरी होती है, उसके अंदर dc voltage होता है। अगर मोबाइल की बैटरी की परसेंटेज कम हो जाती है, मगर जो उसकी लाइट होती है वो उतनी ही जलती है जितनी हमें चाहिए होती है। तो दोस्तों, इसलिए इसके मान और गति में कोई परिवर्तन नहीं होता, हमेशा वो एक समान रहता है। और दोस्तों, इसका सर्किट सिंबल ये होता है इस तरीके का। एक ऐसे ले लीजिए, इसके नीचे तीन पॉइंट बना लीजिए, एक हो गया प्लस, एक हो गया माइनस। दोस्तों, ये dc voltage का सर्किट सिंबल है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और मेरे द्वारा आपको ही ऐसी ही वीडियो आगे भी मिलती रहेंगी। Thanks for watching.